Hello friends, welcome to our YouTube channel Kaunainclasses. आज हम लोग आपसे तीन अपडेट डिस्कस करेंगे। ये तीन अपडेट क्या है? सबसे पहले तो पीएसयू बैंक्स का जो मर्जर हुआ था वो पूरी तरीके से that merger will come in force from first April. तो आपके चेक जो है, आपका ACCOUNT NUMBER जो है, आपका आईएफएससी कोड जो है, ये सारी चीज़ चेंज हो सकती है। तो क्या होगा, किस बैंक का क्या है, हम आपको पूरा इस वीडियो में डिस्कस कर देंगे। उसके अलावा NRA का जो अपडेट आया है वो हम लोग डिस्कस करेंगे। उसके अलावा RBI Loan moratorium पीरियड जो था, जो आपको इंटरेस्ट आपको वे या आपको ये ईएमआई जो देना था आपको March to August, March to August जो आपका Loan moratorium पीरियड था उस पर सुप्रीम कोर्ट का आपका वर्डिक्ट आया है, उसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, तो रिसेंट हैपनिंग जो भी हुए हैं हम लोग कवर कर लेंगे, इंपॉर्टेंट हैपनिंग्स। तो ये देखिए, ये अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हमारे चैनल पर आपको, हमारे चैनल पर आपको सारी Latest updates मिल जाती हैं। ठीक है, ECGC PO का आपको जो ऑफिशियल अपडेट आया है वो है, कोविड के बारे में आरबीआई ने जो लेटेस्ट अपडेट किया है उसके बारे में है। और ये आप देख रहे हैं कि बैंकिंग अमेंडमेंट जो होने वाला है बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट में कब होगा, क्या होगा, ये सारी बातें आपको यहाँ मिल जाएंगी। उसके अलावा हमारे यूट्यूब, हमारे चाहे स्टूडेंट्स की success story, mains and interview की प्लेलिस्ट, उसके अलावा एसबीआई के previous year question, mains marathon question, सारी चीज़ें आपको यहाँ मिल जाएंगी। ठीक है, अगर आप क्लिक कीजिएगा तो इस तरीके से आपको वीडियो आप देख सकते हैं। उसके अलावा चलिए अब हम लोग आ जाते हैं अपने, हम लोग आ जाते हैं अपने आज के वीडियो की तरफ। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। ठीक है, जो आठ बैंक मर्ज होने वाला है ये तो आपको पता ही होगा अगर आप एक्टिव स्टूडेंट्स हैं। एक बार लिस्ट देख लीजिए कि पंजाब नेशनल बैंक किससे मर्ज होने वाला है, ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स और union united bank of India से, Indian bank, Allahabad bank, Canara bank, Syndicate bank. ठीक है, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। अच्छा, यहाँ कंफ्यूज मत कीजिएगा कि यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया जो है वो मर्ज हो गया है पीएनबी में, लेकिन यूनियन बैंक ऑफ इंडिया है। ठीक है, यूनाइटेड मर्ज कर गया, यूनियन है। यूनियन कहाँ का है? आंध्रा और कॉरपोरेशन, आंध्रा बैंक और कॉरपोरेशन बैंक मर्ज कर गया है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में। ठीक है, अब देखिए आपने जो ये डिपॉजिट्स किए होंगे या फिर किसी ने लोन लिया होगा इन सारे बैंक से, तो क्या उस पर असर आने वाला है। तो मैंने इसे तरीके से बुलेट पॉइंट से आपको इंपॉर्टेंट बात लिख दी है। If you have taken a loan from the merging, merging bank, the anchor bank will streamline the process. तो एंकर बैंक कौन हुआ? ये देखिए आंध्रा बैंक और कॉर्पोरेशन बैंक ये मर्ज हो गए ना यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में, तो हमारा एंकर बैंक हुआ यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। ठीक है, तो अगर आपने ये लिया है, डिपॉजिट किया है इन सारे बैंक में, तो अब आपके सारे प्रोसेस तो यही देखेंगे, कुछ नई बात नहीं है, ठीक है। कुछ के लिए अपडेट्स हो सकते हैं, टर्म एंड कंडीशन और रेट्स, ठीक है। अगर आप को अभी तक नहीं बताया गया है तो आप लोग जा कर के देख सकते हैं, जैसे आपका अलग-अलग रेट होता है इस सेविंग्स पर, ठीक है। As far as fixed deposit are concern, FD अगर कंसर्न करेंगे तो bank will not charge interest rate, bank will not change interest rate midway. अगर आपका दो साल की एफडी है, अगर आपका एक साल हुआ है या फिर वन एंड हाफ ईयर हुआ है, तो आपका मिडवे में आपके इंटरेस्ट रेट चेंज नहीं होंगे। But on renewal the anchor bank may align the rates with theirs. तो जो एंकर बैंक है, अगर आप रिन्यूअल करते हैं तो एंकर बैंक जो है अपने बैंक के हिसाब से आपका रेट जो है वो आपको अलाइन कर देगा। With most, with most bank customers can continue their use, continue to use their old card till expiry. जो आप लोग कार्ड्स यूज़ करते हैं वो आप एक्सपायरी तक यूज़ कीजिए, जब आपका एक्सपायर होगा नया मिल जाएगा, ठीक है। From first April the cheque book of the banks getting merge will not be valid. तो चेक बुक जो है वो वैलिड नहीं रहेगा फर्स्ट अप्रैल से, ठीक है। Depending on the bank, bank पे डिपेंड करते हुए आपका ACCOUNT NUMBER चेंज हो सकता है, आपका cheque book, cards, IFSC code, MICR, ये सारी चीज़ आपको चेंज हो सकती हैं, ठीक है। चेकबुक चेंज होगा, MICR चेंज होगा, IFSC code चेंज होगा, ये सारे फुल फॉर्म आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके अपकमिंग एग्जामिनेशन के लिए। Indian financial system code, IFSC code, Indian financial system code, MICR, ठीक है। ये तो न्यूमरस एग्जामिनेशंस में आपसे पूछा गया है कि मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन, इसमें आपसे पूछ दिया जाता है कि आर क्या रिप्रेजेंट करता है MICR में, तो रिकॉग्निशन, ठीक है। इस तरीके से आपको मेंस में सवाल देखने को मिलते हैं। As far as deposits are concerned, banks will not change the interest rate midway, but on renewal the anchor bank may align the rates with their. तो डिपॉजिट जो कंसर्न है तो मिडवे में आपका बैंक रेट चेंज नहीं होगा, बट रिन्यूअल पे आपका जो इंटरेस्ट है वो आपको अलाइन बैंक के हिसाब से हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए कुछ बैंक के वेबसाइट से अगर हम देखें, according to bank website the cheque book of Oriental Bank of Commerce and United Bank of India will be valid until इकतीस मार्च। तो यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया और ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स का जो चेक बुक है वो इकतीस मार्च तक ही वैलिड रहेगा। These two banks are merge with PNB. ये तो हम आपको अभी लिस्ट ही दिखा दिया कि यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया और ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स, ठीक है, कहाँ मैं मर्ज हो गया, पीएनबी में। Some banks could offer more time to customer as RBI has allowed some bank to continue with old chequebooks for another quarter और टू, ठीक है। कुछ बैंक के लिए आपको उसको समय भी मिल सकता है, जैसे कि सिंडिकेट बैंक का जो है वो तीस जून तक चेकबुक्स काम करेंगे। अगर हम फर्दर अपडेट देखें, ठीक है, अगर आपने पोस्ट डेटेड चेक दिया है, you will need to replace them with new ones as you get the new cheque. तो पोस्ट डेटेड चेक क्या होता है, अकाउंट पे चेक क्या होता है, ये सारी चीज़ें आपको कहाँ मिलेंगी, ये सारी सारी चीज़ें, ये सब चीज़ें आपको हमारे इस प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। यहाँ पे आप जाइएगा तो टाइप्स ऑफ अकाउंट जो आपको दिख रहा है, यहाँ टाइप्स ऑफ चेक जो आपको दिख रहा है, इसमें आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। डीडी अच्छा होता है या फिर चेक अच्छा होता है। ये इंटरव्यू का काफ़ी हॉट टॉपिक क्वेश्चन है कि आपको अगर पेमेंट डीडी में मिल रही है या फिर चेक में मिल रही है, डीडी मतलब डिमांड ड्राफ्ट, ठीक है, इसमें मिल रही है तो आप किसको पसंद कीजिएगा लेना, ये आप इस वीडियो से देख सकते हैं। उसके अलावा कैंसिल कैसे करना है चेक को, चेक की पेमेंट कैसे होती है, अकाउंट पे चेक क्या होता है, टाइप्स ऑफ चेक क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें आपको पता रहनी चाहिए। तो आप ये सारे प्लेलिस्ट में आपको इन सारी चीज़ों का आंसर मिल जाएगा, ठीक है, तो देख लीजिएगा। उसके अलावा अगर हम इस न्यूज़ को फर्दर अगर हम करें, ठीक है, ये तो हम लोग चे-, चेक कर लिया कि ठीक है, in some banks like Union Bank of India the account number has not change. Union Bank of India में आपका ACCOUNT NUMBER चेंज नहीं होगा, आईएफएससी कोड चेंज हो जाएगा, ठीक है। Every bank migration is different. तो जो भी आपका bank merger हो रहा है ना वो थोड़ा डिफरेंट है। तो आपको क्या करना है कि आपको थोड़ा सा बैंक से अपने टच लेकर के यहाँ पे आपको अपना अपडेट देख लेना है कि आपके बैंक में क्या हुआ है। जैसे, ठीक है, you will need to change your ECS instruction. अब ईसीएस क्या होता है, देखिए ये टर्म है ना ईसीएस, एक डिफरेंट टर्म है और आपको मेंस में इसकी फुल फॉर्म आ सकती है कि ईसीएस का फुल फॉर्म क्या है। तो इलेक्ट्रॉनिक क्लियरेंस क्लियरिंग सर्विस होता है ईसीएस का। ये क्या है, it is a mode of electronic transfer from one bank account to another bank account using the services of clearing house. Clearing house का जो है हमारा ये जो है यूज़ करके ईसीएस का यूज़ होता है। जैसे एनईएफटी होता है, एनईएफटी जो होता है ये बैचेस में होता है, ठीक है, ये बैचेस में होता है, इसमें भी हम लोग क्लियरिंग हाउस का यूज़ करते हैं, ठीक है। This is normally for bulk transfer from one account to many accounts और वाइस वर्सा, ठीक है। तो अब यहाँ पे merger, the merger is causing problems for customer, थोड़ा दिक्कत तो हो रही है, but it is your responsibility to keep track of all the information. तो आपकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन को ट्रैक कीजिएगा कि आपका अकाउंट नहीं ट्रैक कीजिएगा तो फिर आपको ही दिक्कत होगी, ठीक है। चलिए अब हम लोग आते हैं जो नया अपडेट आया है, update regarding NRA CET, NRA CET के बारे में जो अपडेट आया है उसके बारे में हम लोग थोड़ा सा बात कर लेते हैं, ठीक है। हम छोटा ही वीडियो रखेंगे, सा-, सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हमने रख दी है। आपको कुछ इंपॉर्टेंट लग रहा है तो मैंने स्लाइड्स रोक के ही बढ़ाई है, आप देख सकते हैं, वहाँ पे पढ़ भी सकते हैं। आरबीआई का Loan moratorium पीरियड जो आया है इसके बारे में भी हम लोग बात कर सकते हैं, ठीक है, बात करेंगे अभी, ओके। तो सबसे पहले तो यहाँ देख लो कि NRA CET के बारे में क्या आया है, ठीक है। Creation of post for NRA NRA, ठीक है, नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी। उसके बाद किस कौन सा कौन सा पोस्ट क्रिएट हुआ है, देखो यहाँ पे director, deputy director, deputy secretary, assistant director, senior PCS, PPS, senior PPS, ठीक है, स्टेनोग्राफर ग्रेड सी एग्जीक्यूटिव, ये सारे पोस्ट क्रिएट हुए हैं। इनका लेवल क्या है, सेवेंथ पे कमीशन के हिसाब से इनका लेवल क्या है यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। नंबर ऑफ पोस्ट जो है वो यहाँ पर दिया हुआ है। तो देखो अभी तो ये बॉडी बनना स्टार्ट हो गई है आपका फर्दर अभी 2021 में तो आपका आईबीपीएस कैलेंडर का एग्जामिनेशन का डेट आउट है, ठीक है। तो आप अभी तैयारी कीजिए, मे बी नेक्स्ट ईयर से काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि ये इम्प्लीमेंट हो जाए, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो पर, नेक्स्ट मतलब टॉपिक पर, RBI loan moratorium update. Moratorium update मतलब जो बैंक फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ होती है ना, उसमें कुछ लीगली आप कुछ पेपर वर्क करके कुछ हॉल्ट लगाते हैं, उसको कहते हैं Moratorium, ठीक है। जैसे हम लोग जो बैंक्स है, बैंक्स की क्या है, लोन्स और एसेट और लायबिलिटी होती है बैंक्स में, एसेट और लायबिलिटी। एसेट क्या है, लायबिलिटी क्या है। एसेट क्या है, जो हम लोग डिपॉजिट करते हैं ना बैंक्स में, अगर ये बैंक है वो हम लोग डिपॉजिट कर रहे हैं तो ये क्या है, बैंक्स के लिए एक लायबिलिटी है। और इसी डिपॉजिट को अगर बैंक्स लोन देती हैं तो यही लायबिलिटीज़ जो है फिर आपको एसेट बन जाती हैं। ये सारा प्रोसेस हम व्हाट इज़ बैंक आपको जो अभी इंटरव्यू सीरीज दिखा है वो सारी सारी चीज़ें हम आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर चुके हैं। आप वहाँ जा कर के देख सकते हैं कैसी आपको जवाब देना है, कोई पूछे कि बैंक क्या है तो वो सारी चीज़ें आप वहाँ जा कर के देख सकते हैं, ठीक है। और हमारे सब्सक्राइबर भी बढ़ रहे हैं तो थैंक यू आप लोग का हमारे वीडियो देख के सब्सक्राइब करने के लिए, ठीक है। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग हमारे वीडियोस को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जैसे ही कि आप यहाँ हमारे इस पे जाइएगा यूट्यूब चैनल पर, हमारे यूट्यूब चैनल पर आप जाइएगा तो सब्सक्राइब बटन क्लिक करके यहाँ पे ऑल पर।